स्वागत है आपका एक बार फिर से चैनल studykiabhilasha में। मैं अभिलाष आपका स्वागत करता हूँ। आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आज का लेक्चर व्यापार जगत से जुड़ा हुआ है। The subject in I C S E known as commercialapplications, जिसे एम बी एज़ में, बी बी एज़ में, मैनेजमेंट स्टडीज़ में, कमर्शियल स्टडीज़ में, कॉमर्स स्टूडेंट्स को eleventh and twelfth C B S E के करिकुलम में, कहीं कहीं स्टेट बोर्ड के करिकुलम में पढ़ाया जाता है। तो बिज़नेस की, I always use to say that advertising and brand promotion is the backbone of any business. So आज का टॉपिक और सब्जेक्ट है commercialapplications एंड, uh, उसमें हम डील करने जाएंगे advertising एंड brand promotions में। दुनिया में अगर चाहते हो कि सब तुम्हें BEST कहें तो इसकी शुरुआत तुम्हें खुद से करनी होगी, क्योंकि जब तक तुम खुद को BEST नहीं मानोगे, BEST नहीं बताओगे, तो दुनिया कैसे बताएगी <laughs> कि तुम ही BEST हो। If you want everyone in the world to call you the best, then you have to start it yourself, because unless you don't consider yourself to be the best, then how will the world tell you <laughs> that you are the best, correct? इस बात को जितना अच्छी तरह से समझ जाओ, अपने पढ़ाई के जीवन के अलावा अपने पर्सनल जीवन में भी, अपनी पर्सनल लाइफ में भी, ये बहुत ही अच्छे शब्द हैं जिन्हें मेरे हिसाब से हर इंसान को फॉलो करना चाहिए। तो जैसा कि मैंने आपको बोला कि जब आपको, आप चाहते हो कि दुनिया आपको BEST बोले, तो उसकी शुरुआत आपने खुद ने करनी है। जब आप खुद को सबसे पहले खुद को BEST बोलोगे तभी आप उम्मीद कर सकते हो कि दुनिया आपको BEST बोलेगी। ठीक ऐसा ही कुछ होता है हमारे बिज़नेस में। बिज़नेस क्या है basically? The sales of goods and services. सामान जो बेचा जाता है उसको एडवर्टीज़मेंट जो आप न्यूज़पेपर में देखते हो, टीवी में देखते हो, रेडियो में सुनते हो, आजकल सोशल मीडिया में आता है, उसमें क्या किया जाता है, क्या करते हैं बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़, कोई भी ब्रांड का, जैसे कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, सो कोल्ड ड्रिंक पी करके वो क्या दिखाना चाह रहे हैं, that this product is best.
Getting the point? तो वो जो स्टोरी मैंने आपको एक सुनाई है, जो मैंने कुछ शब्द आपको कहे हुए हैं, उससे समझिए introduction, advertisement and brand promotions क्या है, बताना बेस्ट क्या है। So let's discuss the four elements और techniques of promotion mix. The very first one is the advertising, second salesmanship, third sales promotions, fourth publicity. इसको हिंदी में कहा जाता है विज्ञापन, Salesmanship, बिक्री प्रचार और प्रचार। डिटेल आगे पढ़ते हैं। इससे पहले कि आगे बढ़ें, आप सब अपनी अपनी डिक्शनरी, नोटबुक और पेन साथ रखें। दिल से पढ़ाई करो, करना है तो गाना तो मैं गा नहीं रहा हूँ जो आप सुन रहे हो वैसे ही, है ना। पढ़ाई करनी है, so get all these things and then will move further. Business का कोई भी चीज़ हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले उसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं। So let's understand the concept of advertising. So advertising word आया कहाँ से? It is derived from the Latin word advertere, which means turn to, मोड़ देना, घुमा देना। क्या घुमाया जाता है यहाँ पे? अटेंशन लोगों का। So advertising turns the mindset and the attention of the people towards a product, a service और एन आइडिया और कॉन्सेप्ट। सो ये है कॉन्सेप्ट Advertising का। लोगों के नज़रिए को, लोगों के सोच को बदल देता है। क्यों बदल देता है, कैसे बदल देता है? जब कोई नोन फेस, जब कोई मशहूर शख्सियत हमें उस पर्टिकुलर ब्रांड के लिए प्रेरित करती है कि हाँ इसे मैं भी इस्तेमाल कर रहा हूँ, तुम भी करो। अब वो करती है या नहीं करती है ये तो हमें ऑफ स्क्रीन नहीं पता, बट ऑन स्क्रीन तो यही दिखाती है। सो, ये है कुछ कॉन्सेप्ट ऑफ Advertising. किन चीज़ों की हो सकती है Advertising? किसी प्रोडक्ट की, किसी सेवा की या किसी आइडिया की। डिटेल में मूव करते चलेंगे, धीरे धीरे नोट्स बनाते चलिए। जो वर्ड का मीनिंग आपको नहीं आ रहा है उसको डिक्शनरी से रेफ़र करिए and underline the same word into the dictionary itself. ऐसा मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि आगे अगर सेम वर्ड को आप देखते हो कभी तो लाइफ में थर्ड टाइम नहीं देखना पड़ेगा कभी। एंड वो डिक्शनरी आपकी पर्सनल डिक्शनरी रखो, do not share even with your siblings, okay. Concept या इंट्रोडक्शन के बाद हम हमेशा डेफिनेशंस का जिक्र करते हैं, जिसे परिभाषा हिंदी में कहा जाता है। लोग बहुत डरते हैं यार, इतनी सारी डेफिनेशंस क्यों लर्न करें, क्यों याद करें। याद करने में सबका जिगर मुंह में आ जाता है। ऐसे मत करो, याद मत करो, अंडरस्टैंड करो, प्लीज़ समझने की कोशिश करो। And by default at least दो डेफिनेशंस तो चाहिए ही होती हैं जो हम लिखते हैं। सो आइए देखते हैं।
Philip Kotler <laughs> Philip Kotler uncle, यार बड़े हैं, थोड़ी रिस्पेक्ट कर लें, है ना। सो, इनका कहना था advertisement is any form of non personal presentation and promotion of ideas, goods और services by an identified sponsor. विज्ञापन किसी भी तरह की गैर व्यक्तिगत प्रस्तुति और विचारों, वस्तुओं या सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए किसी भी प्रायोजित प्रायोजक द्वारा किया जाता है। ये फिलिप कोटलर का कहना था। तो किसी भी तरह की चीज़ जो नॉन पर्सनल प्रेजेंटेशन होती है, गैर व्यक्तिगत प्रेजेंटेशन, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर अमिताभ बच्चन पेप्सी का ऐड कर रहे हैं, सो वो पेप्सी प्रेजेंटेशन वो पर्स नॉन पर्सनल प्रेजेंटेशन है, वो बच्चन साहब के घर पे नहीं बनती है, वो किसी आ, वो sponsor हैं, वो किसी कंपनी के प्रोडक्ट का प्रचार कर रहे हैं, ठीक है। A M A American Marketing Association कहते हैं advertising is any paid form of non personal presentation और promotion of ideas, goods और services by an identified sponsor. Same चीज़ है, देखो दो डेफिनेशन लिखने की बात हुई थी, डर गए थे कि यार एक याद नहीं होती है, दो कह दो कह रहे हैं याद करने को। अब यहाँ पे दोनों डेफिनेशन को ज़रा मिला लो, मोर देन सेवेंटी परसेंट तो सेम ही है, ऐसे ही होता है। सो विज्ञापन किसी पहचाने गए प्रायोजक द्वारा, ये अब किसी से भी ऐसी राह चलते नहीं कि गुड्डू आके बेटा कर लो, पेप्सी बेच लो, पप्पू आके बेच लो, ऐसे नहीं होता ना। सो किसी पहचाने गए प्रायोजक, जाना माना चेहरा, गैर व्यक्तिगत प्रस्तुति या विचारों, वस्तुओं, सेवाओं के प्रचार का कोई भुगतान किया गया रूप है, उसका पेमेंट लेते हैं वो, ये तो आपको मालूम ही होगा अच्छे से, ठीक है। अब आती है बारी फीचर्स की। सो features of advertising, अब यहाँ पे भी बच्चे जो है ना बड़े डर जाते हैं, यार अभी इंट्रोडक्शन समझे थे, डेफिनेशन जैसे तैसे याद हुई, अब फीचर्स पढ़वा रहे हैं। भाई थोड़ा सा ना, थोड़ा सा प्रैक्टिकल, थोड़ा सा लॉजिकल दिमाग लगाओ, तुम्हारे जितने फीचर्स हैं वो इंट्रोडक्शन, कॉन्सेप्ट और डेफिनेशन से ही निकल के आए हैं। जैसे आप सामने देख सकते हैं कि पहला फीचर है नॉन पर्सनल, दूसरा है मास कम्युनिकेशन, तीसरा है paid communication, identified sponsor, information and persuasion. उसी में से याद आ रहा है कुछ, सब हम पढ़ चुके हैं, उसी में से निकाले हुए हैं। ट्रिक है ये, धीरे धीरे आएगी, नोट्स बनाते चलो, जैसा लिखा है वैसा। और जो मैं इनका डिटेल एक्सप्लेनेशन दूंगा ना, वो भी आपको सुन के लिखना है, उसको गाना समझ के सुनना सिर्फ नहीं है, उसको लिखना है, प्रॉपरली नोट्स बनाने हैं।
So let's understand the non-personal advertising is non-personal as no face-to-face contact is involved between the advertiser and customer. यहाँ पे फेस टू फेस कॉन्टैक्ट आमना सामना नहीं होता है, इसलिए इसे नॉन पर्सनल कहा गया है। दूसरा मास कम्युनिकेशन होता है। Advertising is a method of mass communication. The message is directed to a large number of persons. समझ रहे हैं ना? बच्चन साहब घर घर जाके नहीं बोलते हैं Pepsi P low. It's in a mass communication. एक पर्टिकुलर मीडिया पे वो पूरा कास्ट होता है एड। मैं सिर्फ आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, इसके और भी तरह के एग्जाम्पल जो हैं वो आप देख सकते हैं। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल है कि बसेस में आजकल एडवर्टीज़मेंट होता है। सो बस जो होती हैं वो घर घर जाके नहीं दिखाती हैं कि भाई मेरे ऊपर ये छपा हुआ है। So non personal and mass communication. तीसरा पेड कम्युनि अब advertising is paid communication, बिना पैसे के काम नहीं होता। एडवर्टाइजमेंट एजेंसीज, advertising इंडस्ट्री में कभी भी बिना पैसों के काम नहीं होता है। So advertising is paid communication. Some money has to be paid for every advertisement for to the medium which conveys the message. The advertiser has to pay for the space or time hired for discriminating the message. चाहे वो आप बस स्टॉप में होर्डिंग लगवा दो, चाहे आप मूवीज़ देखने, <laughs> अभी तो लॉकडाउन चल रहा है, अभी तो नहीं जाते हैं। जब जाते थे तो बीच में एड्स देखते थे, इंटरवल के टाइम में आता था, स्टार्टिंग में आता था। तो ये सब पेड होते हैं, बिना पैसे दुनिया नहीं चलती है। अगला है identified sponsor. The an advertisement is issued by an identified sponsor. एक जाना माना चेहरा होता है इसके पीछे। The name of the advertiser is mentioned in the advertisement itself. Information and persuasion. The basic purpose of an advertisement is to inform customers about some product or service and to persuade them to buy it. ये करते क्या हैं बेसिकली? अब परसुएशन और परसुएट का मतलब नहीं मालूम है, सो डिक्शनरी हाथ में होगी, उसको मीनिंग देखो। परसुएड मतलब किसी को कन्विंस करना, किसी को रिझाना कि हाँ ये चीज़ अच्छी है तू भी कर ले। जैसे हमें कोई टीचर पसंद आता है, हमें कोई क्लास पसंद आती है, तो हम क्या करते हैं, हम अपने दोस्तों को बोलते हैं ना कि भाई ये हमें अच्छे लग रहे हैं सो करो। तो आप क्या परसुएट करते हो, परसुएशन। और यहाँ पे क्या होता है, आइडेंटिफाइड चेहरा, जाना माना चेहरा जो होता है उसके फॉलोअर्स कई होते हैं। सो वो फॉलोअर्स जो हैं वो ही उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की सेल्स को इंक्रीज़ करते हैं। I hope it is now clear to you features of advertising.
ये टॉपिक थोड़ा सा लंबा जाएगा। Types of advertising, let's see, as we can see, product advertising, institutional, informative, persuasive, reminder, concept. Notes properly बनाना, एक्सप्लेन मैं करता हूँ। सो ये क्लासिफिकेशन है on the types of advertising. The product advertising, the main objective of product advertising is to promote the sale or reputation of a particular product, brand or service, which is sponsored by manufacturers, traders and other organizations to promote the uses, features, benefits and image of their products and services. Product advertising may be further subdivided into direct and indirect action advertising. Direct action advertising aims to seek a quick response or action to the advertisement. For example, एक departmental store हो सकता है कि वो अपना स्टोर का एडवर्टीज़मेंट किसी लोकल न्यूज़पेपर में दे दे, stressing this month's special arrivals, या जो आप लोग देखते हो अक्सर डी मार्ट, बिग बाज़ार, इन सब के आते रहते हैं, है ना। तो इसकी sponsorship जो है ये प्रोडक्ट कंपनी मैन्युफैक्चरर्स नहीं करते हैं, जैसे लक्स है, एच यू एल है, नेस्ले है, ये सब नहीं देंगे पैसे, ये आप अपने लेवल पे करते हो। तो ये आता है डायरेक्ट एक्शन Advertising के अंदर। Indirect action advertising is designed to create a favorable attitude towards the advertised product over a long period of time. So indirect action जो है ये आ, बहुत लंबे समय के लिए होता है और लोगों के नज़रिए को चेंज करने की कोशिश करता है। ये धीरे धीरे ये सारी चीज़ें आपको जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ता जाएगा सारी चीज़ें समझती जाएंगी। Just have patience. Second, institutional advertising. The aim of this type of advertising is to build a favorable image of the organization rather than to promote the sale of a product or service. समझ में आया? फेवरेबल इमेज बनानी है, सेल नहीं करवाना है, क्योंकि गुडविल बिजनेस में बहुत ज़रूरी होता है और आपके आपसे जो जलने वाले होते हैं वो आपके गुडविल को सबसे पहले ख़राब करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे institutional advertising is not at all focusing upon the sale of a product or service, rather it will focus upon to build a favorable image of the organization, right? The next one is the informative advertising. This type of advertising contains information about a product, service or institution, which makes consumers aware of the existence, features or uses of goods and services. For example, Advertisements suggesting how to save petrol और avoid accidents are informative advertising. एक और इन्फॉर्मेटिव advertising आता है जो आप मूवीज़ के स्टार्टिंग में देखते हो, मुकेश याद आया? So try to avoid that, that is a social evil, social ill. So इस तरह के ये भी एडवर्टीज़मेंट हैं, इसके लिए किसी जाने माने चेहरे की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन ये क्या आपको प्रोवाइड करें, इन्फॉर्मेशन, सूचना दे रहे हैं आपको। नेक्स्ट है persuasive advertising. This type of advertising is design to persuade the customers to buy a product और सर्विस और टू सपोर्ट एन आइडिया। ये मेन काम करते हैं कि भैया हमारी सेल्स बढ़े, हमारा प्रोडक्ट बिके, समझे। पांचवा है reminder advertising. It attempts to remind people about the product, service और आइडिया। जैसे कई एक बार होता है कि एडमिशन्स के लिए क्लासेस के बार बार मैसेजेस आते हैं तो लोग सोचते हैं कि they are dying for admissions. ऐसा नहीं है, that is a reminder advertising जो आप लोगों को रिमाइंड कराती है। कई सारे पेरेंट्स का अप्रिसिएशन आता है, अरे सर बहुत अच्छा हुआ कि आप ने रिमाइंडर, रिमाइंडर कर दिया, हम तो भूल गए थे, ठीक है हम शाम को आते हैं। सो ये रिमाइंडर advertising पॉजिटिवली लें। एडवर्टाइजमेंट जो है उसको समझने के लिए दो अलग-अलग तरह के लोग, एक पॉजिटिव होते हैं और एक नेगेटिव होते हैं। अब the next one is a concept advertising. This is also known as primary demand advertising और पायनियरिंग advertising. अब यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमाज में प्राइमरी डिमांड advertising, जब आप नोट्स बना रहे हैं तो लिख लीजिए, और इन्वर्टेड कॉमाज में ही लिखिए pioneering advertising. Its purpose is to stimulate demand for a new type of product. Advertisement designed to change lifestyle of people is concept advertising. For example, diamond is forever seeks to promote diamond jewelry as a concept. So lifestyle आया यहाँ पे आपकी ऑटोमोबाइल, एप्रल्स, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। इसे यहाँ पे तो जिक्र किया है डायमंड ज्वेलरी का। So as you can see, advertisements can be done at local, national and international levels. Objectives of advertising, हर चीज़ का एक ऑब्जेक्टिव होता है। ऑब्जेक्टिव यानी कि क्यों किया जाता है वो चीज़, गोल क्या है इसका। So first one is to introduce new products, second is to sustain demand for existing products, third is to build brand preference, fourth is to eliminate middleman, fifth is to educate consumers, sixth is to support dealers, and seventh is to build goodwill. तो ये तो था ओवरऑल सब हेडिंग्स। एंड यार, जिनको ये, ये पूछना है ना कि सर इसमें से कितने पॉइंट लिखें, so please excuse me, I am not here to tell you how many points you ought to write. I'm here to explain you each and everything so that it will fit into your mind. So पहले तो एटीट्यूड थोड़ा सा बदलो, तभी चीज़ें आसान लगेंगी, है ना? सो अब देखते हैं to introduce new product producers and traders advertise to inform customers about the availability of a new product and its salient features. आजकल के कुछ पढ़े लिखे लोग हैं, कुछ नहीं कई हैं, जिनको मैसेजेस या कॉल्स या व्हाट्सएप मैसेज आ जाते हैं तो वो बड़ा मतलब आजकल तो सबसे पहले होता है कि यार नंबर कहाँ से मिला है, as if you are the prime minister boss. Data management, आप मॉल्स जाते हो, पार्किंग में आपसे फॉर्म भरवाते हैं, आपके नंबर्स बिकते हैं। एंड आज की डेट में सब कुछ इतना सिंपल हो चुका है कि even you have the access to the C M Os, P M Os, chief ministers, prime minister, जो एक समय पे नहीं था इतना एक्सेसिबल, बट लोग आज की डेट में सी एम ओ पी एम से कम नहीं है। किसी को भी अगर मैसेज आप गलती से डाल दो कि भाई हमने ये नया कोर्स शुरू किया है बच्चों के लिए, अगर आपके काम का नहीं है तो आगे बढ़ा दें, तो पहला सवाल नंबर कहाँ से मिला? बे यार नंबर खुद ही दिए होगे किसी मॉल में, मिल गया होगा, बहुत सारे लोगों को मिलता है। सो समझ रहे हो? So these all are the power of advertisement. तो पहला काम Advertising का क्या होता है? नए प्रोडक्ट कोई आते हैं, कोई नई चीज़, कोई ज़रूरी नहीं कि अगर आपको, आप स्टूडेंट नहीं हो और आपको अगर स्टूडेंट का कोई स्टडी रिलेटेड मैसेज आ रहा है तो आप उसको सामने वाले को रिप्लाई करके आ, कुछ भी बोलो, उल्टा पॉजिटिवली लो, ऑप्टिमिस्टिक बनो लाइफ में, पेसिमिस्टिक मत बनो। तुम्हें नहीं पसंद, ऑल ओवर इंडिया किसी को भी बढ़ा दो, पढ़ाई तो है, एजुकेशन ही है, किसी के काम आएगी। आजकल लोग लॉकडाउन में ऐसे फंसे हुए हैं जिन्हें खाना बनाना भी नहीं आता है, कुकिंग का कुछ आ रहा है बढ़ा दो भाई, हमारे काम की नहीं है चीज़ें। हाँ मैं तो बढ़ा देता हूँ, मेरे पास आते हैं एम बी एस के एडमिशन के या कुछ भी आता है ऐसा, एडवर्टीज़मेंट ही है वो, जिसका काम कहो उसको बढ़ा दो, दुआ मिलेगी। दूसरे पॉइंट पे आते हैं, to sustain demand for existing products, advertising aims at maintaining demands for an existing product in the face of growing competition.
प्रैक्टिकल एग्जांपल बताता हूँ। मैं जब छोटा था ना, दो चार बिस्किट के ब्रांड ही मुझे याद हैं और आते भी थे शायद हिंदुस्तान में। आज की डेट में इतने बिस्किट्स हैं, आप डी मार्ट चले जाओ, यू विल गेट कंफ्यूज कि कौन सा साला बिस्किट उठाऊं और कौन सा छोड़ दूं। पार्ले जी की इमेज आज भी दिमाग में है, क्यों? उनकी एडवर्टीज़मेंट ऐसी थी। कोल्ड ड्रिंक की बात करो, बिग कोला क्यों नहीं दिमाग में आता है? आज भी दिमाग में आता है वो उठा हुआ थंब और पेप्सी का गोल लाल नीला लोगो, क्यों? Advertising थी ऐसी। तो आपको सस्टेनेबिलिटी के लिए डिमांड आपकी सस्टेनेबल रहे मार्केट में एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट की, करना पड़ता है advertising. The purpose is to increase sales by informing consumers about the new use of existing products, about the improvements made therein, about benefits available, etc. Advertisement are used to induce potential buyers to the product, and they basically persuade the buyers to buy the product. यहाँ पे थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट्स की बात हुई तो मुझे नहीं पता आप में से कितने लोग जानते हैं मारुति 800 जो रही, उसने कई रूप अपने बदले, यकीन मानिए कई रूप। आप जो रूप आज देख रहे हैं वो ऑल्टो है। क्या था ये इम्प्रूवमेंट्स? मारुति ने बंद किया। मारुति को ज़रूरत है आज की डेट में Advertising की, बट फिर भी होती है, फिर भी करती है। समझ रहे हैं? सो Advertising का दूसरा ऑब्जेक्टिव होता है to sustain demand for existing products. तीसरा, to build brand preference. Repeated advertisements are used to develop preference for a particular brand. Brand loyalty helps to yield repeat sales in the long run. Advertising continuously reminds consumers about the superiority of the brand. A brand image and customers' loyalty are so created that customers will not like to switch over to other brands. Pepsi, Thums Up. Thums Up आपको मालूम है? थम्स अप हिंदुस्तानी ब्रांड था। इसका एक केस स्टडी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग केस स्टडी है और बहुत कम लोग जानते हैं कि थम्स अप इंडियन ब्रांड था। कैसे उसको कन्वर्ट किया गया, ये एक बड़ी दुखद स्टोरी है जो मैं आपको अपकमिंग एक कमेंट्स में रिमाइंड कराते रहा करिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। बट इस वक्त ये जानना ज़रूरी है कि थम्स अप हमारे हिंदुस्तान का ब्रांड था। So Thums Up, Pepsi, Coca Cola, इन सबको ज़रूरत है क्या कि branding करें, बट फिर भी करते हैं, Advertising करें फिर भी करते हैं, और वो भी छोटी मोटी नहीं, उस वक्त के सबसे बड़े बॉलीवुड एक्टर, उस वक्त के सबसे बड़े स्पोर्ट्स पर्सन, इनके साथ होती है भैया इनकी branding, एडवर्टीज़मेंट। इसलिए आज घर घर में बिग कोला कोई जाने ना जाने, बट इन ब्रांड्स को जानता है। सो ये है power of advertisement. Fourth point is to eliminate middlemen. Businessmen use advertisements to send their messages far and wide. They can establish direct contact with customers, thereby eliminating middlemen. Hindustan में मिडलमैन का बहुत झंझट है बाबा। मुंबई में रेंट की इतनी, अ, इतनी ज़रूरत नहीं है जितनी है, but due to these middleman agents ये सब बढ़ता जा रहा है। हर चीज़ हमें महंगी मिलती है ड्यू टू मिडलमैन। तो एडवर्टीज़मेंट जब आप नेशनल प्लेटफॉर्म पे एक जानी मानी शख्सियत से करवा दोगे तो आपको बीच के किसी दलाल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बीच में किसी एजेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी मिडलमैन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वो जो आपका मिडलमैन का पैसा है उसका कुछ ही परसेंट भले करोड़ों में हो, बट वो सेलिब्रिटी लेकर के जाता है और उसका इम्पैक्ट भी पड़ता है। सो मिडलमैन को जितना हो सके एलिमिनेट करिए। दलाली कोई पेशा नहीं है, एजेंटशिप कोई पैसा नहीं है। सो फोर्थ इसका ऑब्जेक्टिव है। फिफ्थ ऑब्जेक्टिव है to educate customers. To educate customers, though the main purpose of advertising is to sell something, advertising is also used to educate customers in better living and about proper use. Proper use of products which helps to increase the utility of the products to consumers. तो ये जो पार्ट है टू एडुकेट कस्टमर्स, जागरूकता फैलाना। Next is to support dealers. The purpose of advertising is also to assist dealers. अब जैसे मैन्युफैक्चरिंग हो रही गुजरात में, पेप्सी जा रही है या कोई भी प्रोडक्ट एक्स वाई जेड जा रहा है मध्य प्रदेश में, सपोज करिए कोई एक जाना माना चेहरा, एक बहुत ही well known face national level पे उसकी मार्केटिंग कर रहा है, सो वो मध्य प्रदेश में एक छोटे से गांव में बैठे बंदे को ज़रूरत नहीं है कि वो लोकल न्यूज़पेपर में ऐड दे, क्योंकि लोकल न्यूज़पेपर का ऐड भी उसका खर्चा जो है वो बढ़ाता है। So the purpose is to assist dealers and sales persons. Advertisements also informs consumers and pave the way for the visit of salesmen. Advertisements carry details of the dealers where the product is available. The last one is to build the goodwill. Goodwill मुझे पता नहीं आप में से कितने लोगों को मालूम है या नहीं मालूम है। अगर नहीं मालूम है गुडविल का डेफिनेशन देख लो, मीनिंग देख लो एक बार डिक्शनरी में, then will move forward.
Another objective of advertising is to build the reputation of the uh, enterprise. Regular advertisements helps to create a good impression on the minds of the consumers. Special gifts, discounts during off seasons can also be announced through advertisement. इससे क्या होता है कि ब्रांड की गुडविल बढ़ती है। गुडविल मीनिंग देखा नहीं देखा तो देखिए। अब चीज़ हो रही है तो एडवांटेजेस भी होंगे। सो advertising के एडवांटेजेस जो हैं ये ब्रॉडली क्लासिफाई किए गए तीन हितों में। The very first one is the advantages to manufacturers, the second one is the advantages to consumers, and the third one is the advantages to the society as a whole. Let's see in detail. Advertising से मैन्युफैक्चरर्स को क्या-क्या फ़ायदे होते हैं? So first of all it creates demands. Second, it provides economies of scale. Third, it creates goodwill. Fourth, it helps maintain steady demand. Fifth, it helps establish direct link between manufacturer and consumers. Sixth, it helps meets competition. So these are the advantages to manufacturers. Let's see for the consumers. It makes shopping easier. It educates customer, reduces price by increasing sales volume. It widens the choice for the consumers. So these all are the advantages to the consumers. Advantages to the society. First of all, advertisement का काम होना है, बिना लोगों के होगा नहीं, और लोग काम में लगेंगे नहीं जब तक आप उन्हें पैसा देंगे नहीं। <laughs> बराबर है ना? सो पहला काम क्या है? It generates employment. Second, it raises the standard of living. जब लोगों के पास रोज़गार होगा तो उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑटोमेटिकली बढ़ेगा। Third, it sustains the press. Fourth, it adds to art and culture. Next, it promotes healthy competition. So let's see all these things one by one in detail.
So जैसा कि हमने देखा, advert advantages to the manufacturers creates demand for new products by informing people about their availability and their uses. दूसरा ये होता है कि इससे इंक्रीज होते हैं sales and profits by attracting people to buy and by expanding markets. Large sales facilitate large scale production which in turn, in turn leads to reduction in the cost per unit. Advertising से गुडविल बनता है by making the manufacturer and its products famous and known in public. It helps in maintaining steady demand by smoothing out seasonal fluctuations in demand. It helps in establish direct link between manufacturers and consumers. Direct contact helps in reducing the cost of distribution. Advertising is helpful in meeting competition in the market. So ये हैं मैन्युफैक्चरर्स के इन डिटेल एडवांटेजेस। अगर कोई भी चीज़ आपको, अ, ड्यूरिंग द लेक्चर पूरा समझ नहीं आ रही है, so you can please comment on the section. Now come to the advantages to consumers. So advertising informs consumers as to where and when products are available. कब कहाँ पे अवेलेबल है product. Consumers can buy without wasting much time and efforts. Advertisement से हाईलाइट होती है क्वालिटी और प्राइस कॉम्पिटिटिव प्रोडक्ट्स के। Manufacturers have to maintain the quality of products as competitive prices. बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स वाले या ज्वेलरी शॉप वाले अक्सर दीपावली के टाइम में या सीज़न के टाइम पे अपने अपने, अ, प्रॉपरली ब्रांड के साथ रेट्स पब्लिश करते हैं। बड़े-बड़े न्यूज़पेपर में दो-दो पेज, चार-चार पेज के एड्स आते हैं। क्या है वो एडवर्टीज़मेंट, क्यों है वो? लोगों को पता चले कौन सी चीज़ कितने में बिक रही है ताकि उनका माल क्लियर हो। इसके अलावा advertising has educational value for customers. They come to know about various products, they use, precautions in use etcetera. Such information and education helps to improve the standard of living of consumers, as we have dealt before. And advertising creates a direct link between the producers and the consumers. बीच के बिचौलिए, मिडलमैन, एजेंट्स सब साइड हो जाते हैं, जिसके पैसा बच जाता है, टाइम बच जाता है और जो सौ रुपये लगने हैं आपका काम दस रुपये में हो जाता है। यकीन मानिए एजेंट्स बहुत ख़तरनाक चीज़ है। Advertising reduces the possibility of cheating of consumers as they come to know about the society With respect to quality and prices of products. So customers got wider choice. एक बड़ा उनके पास ऑप्शन रहता है। आप मॉल जाते हो, मॉल आप भले गुड्डे खरीदने जा रहे हो, बट जैसे ही आप मॉल में एंटर करोगे उस ऑप्शन रहता है, मस्का चस्का, क्रैक जैक, मोनेको, पार्ले जी, बॉस, आप भूल जाते हो आप लेने क्या जा रहे हो। लिटरली सच बता रहा हूँ मैं। तो ये एक वाइडर चॉइस देता है आपको, जो सही भी है कहीं हद तक। सो ये सारे एडवांटेजेस थे to manufacturers and consumers. Advantage of advertising to society, समाज के लिए क्या इस्तेमाल होता है। So advertising first of all ये रोज़गार क्रिएट करता है, जनरेट करता है हमारे सोसाइटी के लिए, ताकि लोग, लोगों को रोज़गार मिले, एम्प्लॉयमेंट मिले। एम्प्लॉयमेंट मिलेगा तो बट नेचुरली उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसे बढ़ता है? जब आपके पास पैसे होते हैं, आपका रहने का तरीका अलग होता है। इसके अलावा advertising leads to variety in consumption and use of better quality products. Growing use of household appliances such as microwave ovens, air conditioners, refrigerators, cordless phones, mobiles, washing machines. तो इससे, इससे ही तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ता है। Then advertising sustains the press. It is a great source of revenue for newspapers and magazines. So as a result, public can get newspapers and magazines at very low prices. So ये भी एक बेनिफिट है advertising का, क्योंकि न्यूज़पेपर्स और मैगजीन्स जो होते हैं वो अगर अपनी प्रिंटिंग कॉस्ट पे आपको पेपर्स दें तो शायद वो जितना अर्न करते हैं साल में उसका दस गुना ज़्यादा उन्हें लोन लेना पड़ेगा सर्वाइवल के लिए। तो वो कॉस्ट कहाँ से मैचअप होती है? आपको क्या लगता है सात रुपये का टाइम्स ऑफ इंडिया बत्तीस पेज का प्रतिदिन, हर पेज कलर्ड, आपको सात रुपये में मिल जाएगा? नहीं मिलता है। तो वो जो ब्रिज है उसको गैप किया जाता है advertising के थ्रू, इसलिए यहाँ पे सस्टेन्स द प्रेस कहा गया है। Then adds to art and culture. So advertising provides new knowledge to public which helps to improve the social customs and attitudes, thereby adding to the art and culture, but naturally. Then advertising promotes a healthy Competition and growth of business which acts as a barometer of country's economic growth. यहाँ पे बैरोमीटर साइंटिफिक टर्म है, नहीं समझ में आता है तो एटमॉस्फेयर से रिलेटेड है, इतना हिंट दे सकता हूँ। डिक्शनरी में या तो एक काम करो, स्मार्टफोन तो लिए ही हो, एप्पल वेप्पल से नीचे क्या लिए होगे, सो थोड़ा देख लो, यूज़ करो स्मार्टफोन को स्मार्ट पर्पसेस के लिए। हाँ भाई, कॉन्सेप्ट है, इंट्रोडक्शन है, डेफिनेशन है, फीचर्स हैं, एडवांटेजेस हैं। सो ये मेरा सबसे फेवरेट टर्म है, क्रिटिसिज्म कैसे नहीं होगा। क्रिटिसिज्म मतलब जानते हो, पिन पॉइंट करना। भले आप अच्छा काम करिए, आपको क्रिटिक्स हज़ार मिल जाएंगे। Advertising के भी हैं, तो देखते हैं। Higher prices, creation of monopoly, wastage of resources, deceptive and untruthful advertising, extravagance advertising. अब यहाँ पे डिसेप्टिव, मोनोपोली, एक्स्ट्रावेगेंस थोड़े से हार्ड वर्ड्स हैं जो बट नेचुरली आपको शायद नहीं आते होंगे, नहीं आते हैं अगर तो मालूम है ना क्या करना है। Then the last one is a vulgarity. So advertising increases prices of products to consumers because the expenses incurred on advertisements are passed on to consumers. However, advertising may not increase prices if it leads to large scale production. Getting the point? जो भी कोल्ड ड्रिंक आप पीते हो उसकी मैक्सिमम कीमत दो से तीन से चार रुपये होगी, बट आप ख़रीदते हो उसको चालीस पचास रुपये में हो। जानते हो आपके पर्टिकुलर बाकी के अड़तालीस पचास बावन रुपये कहाँ जाते हैं? They get into the pocket of any celebrity. वो पेमेंट आप करते हो, कंपनी नहीं। एक्चुअल कॉस्ट से कहीं ज़्यादा बिकता है। सो, पहला क्रिटिसिज्म Advertising का है कि कॉस्ट इसमें ज़्यादा लगता है, जो किसी हद तक सही भी है। दूसरा है क्रिएशन ऑफ मोनोपोली। बड़े-बड़े जो फर्म्स होते हैं वो बड़ा पैसा दे करके Advertising कराते हैं। छोटे फर्म्स जो हैं वो उनके साथ कंपटीशन नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से वो फेल हो जाते हैं, जिसके, जिसका नतीजा ये होता है कि big firms become monopolies and, uh, use their monopoly power to exploit customers. So creation of एक तरह का मोनोपोली हो जाता है।
Wastage of resources, money spent of on uh, advertising is sheer waste because it does not add to the utility of products and services. एक चीज़ मैं आपको बता दूं, एडवर्टीजमेंट में खर्च किए जाने वाला पैसा किसी भी तरह से ना ही उस कंपनी के एम्प्लॉयज़ के, ना ही उसके गुड्स के या सर्विसेज के अपग्रेडेशन के काम आता है। It's a sheer waste. So इसलिए इसे वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज कहा गया है। देखते हैं, advertisements are either ignored or escape the attention of consumers. Advertisements do not create new demand but only shift demand from one product to other. एक एग्जाम्पल देता हूँ छोटा सा। मान लीजिए आप घर से स्कूल जा रहे हैं। घर से स्कूल जाने के दरमियान आपके सामने से कई बसेस गुजरी होंगी, कई बस स्टॉप्स पड़े होंगे, कई सारे पोल्स पड़े होंगे और उन पोल में पोल कियोस्क लगे रहते हैं, राइट? आप मुझे बताइए आपको कितने उनमें से याद हैं या उन चीज़ों में, उन जगहों में कौन से प्रोडक्ट की एडवर्टीज़मेंट हुई थी? मुझे तो नहीं याद पड़ता कि मुझे कुछ भी याद है। Clear? So wastage of resources किसी हद तक होता है ये। देन आते हैं deceptive and untruthful. In order to impress the people, false statements and exaggerated, exaggerated मतलब बढ़ा चढ़ा के, और अच्छी मीनिंग देखें डिक्शनरी देखो। Exaggerated claims are made in advertisements. As a result, innocent people are misled to buy inferior and even worthless product. जिसमें सबसे अधिक बिकती हैं गोरे होने की क्रीम। यार काला आदमी जब से पैदा हुआ बेचारा डिप्रेस्ड है, जो थोड़ा बहुत बचा हुआ है तो उसके फैमिली, रिलेटिव्स, फ्रेंड्स बोल बोल के कर देते हैं। और दूसरे ये मोटे लोग पतले होने के लिए पागल हो जाते हैं, मतलब गजब है। तो इन्हें कोई भी कैसे भी प्रोडक्ट बना करके बेच देता है, भाई ये ट्राई तो करेंगे ही। और साला सवा अरब की पॉपुलेशन में आप जब ट्रायल एंड एरर पे जाते हो तो दस रुपए की भी चीज़ आपकी सवा अरब लोग ख़रीदते हैं, तो सोच लीजिए आपका प्रोडक्ट कितना बिकेगा, समझे? तो इसको किसी हद तक डिसेप्टिव एंड ट्रूथफुल भी कहा गया है। छोटे छोटे एग्जाम्पल्स दे रहा हूँ, आप माइंड मत करिएगा, समझिएगा। एक्स्ट्रावेगेंस का मतलब होता है ज़रूरत से ज़्यादा दिखावे का खर्च। So advertising tempts people to buy goods which they can not afford. They become extravagant and do not hesitate even to adopt corrupt practices to earn more. This creates frustration, corruption in the society. People become greedy, self-centered, causing unrest and jealous.
सीधी सी बात है, जब आप अपनी समाइश से ज़्यादा खर्च करते हैं तो आपके अंदर एक अनरेस्ट यानी कि बड़ी बौखलाहट सी होती है और आप एक जेलसी का भी शिकार होते हैं। सो इसलिए Advertising को एक एक्स्ट्रावेगेंट खर्चा भी कहा गया है। The last one is a vulgarity. Advertisement exploit emotions and sentiments of people. Several advertisements are vulgar, obscene and stupid in nature. They are vulgar because they are offensive to public decency. ज़िंदगी में कोई भी काम ऐसा मत करो कि जब वो पब्लिक के सामने आए तो आपको शर्मिंदगी का एहसास हो। कोई भी काम करो ऐसा, क्योंकि मैंने एक मूवी में देखा था जहाँ पे एक बड़ा ही फेमस सा डायलॉग था कि जुडिशरी बाद में डिसाइड करती है, पहले पब्लिक डिसाइड करती है। तो ये कहीं हद तक बहुत ही कारगर साबित होने वाला डायलॉग था, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, लाजमी सी बात है, जो चीज़ पब्लिक को पसंद नहीं होती है वो चीज़ किसी को पसंद नहीं होती। इसलिए अपने कर्मों को कुछ इस तरह से रखें कि जहाँ पे वल्गैरिटी प्रदर्शित ना हो। वल्गैरिटी तभी प्रदर्शित नहीं होगी जब आप पब्लिक को दिखाने लायक काम करें। कोई भी ऐसा काम ना करें जिसे पब्लिक को दिखाया ना जा सके। सो I think आपको अब ये चैप्टर थोड़ा थोड़ा समझ में आने लगा होगा कि एडवर्टीज़मेंट और sales promotion सारी चीज़ें हैं क्या बेसिकली। अब हम देखते हैं एडवर्टीज़मेंट और publicity में अगर हम डिस्टिंक्शन करें, so let's see advertisement versus publicity under the headings sponsor, source origin, payment, control, nature of message. So अगर हम बात करें sponsor की, सो Advertising में the identity of the sponsor is clearly known, whereas publicity में sponsor की आइडेंटिटी जो होती है ये अननोन होती है। सोर्स Advertising जो है वो एडवर्टाइज़र से ओरिजिनेट होता है, publicity जो होती है वो मीडिया से ओरिजिनेट होती है। Payment, advertiser has to pay to the media owners advertising में, बट publicity में the individual of firm need to pay. Control, जब हम एडवर्टीजमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पे कंट्रोल स्पॉन्सर्स का होता है, एंड publicity की बात करते हैं तो यहाँ पे कंट्रोल मीडिया का होता है। एडवर्टीजमेंट में नेचर ऑफ मैसेज जो होता है परसुएसिव होता है, एंड publicity में informative. So ये एक छोटी सी चीज़ है, छोटा सा डिस्टिंक्शन है एडवर्टीज़मेंट और publicity के बीच में। एक अच्छा एडवर्टीज़मेंट कैसे होता है? जब उसमें ये सारी वैल्यूज़ होती हैं, जैसे attention value, memorising value, suggestive value, educational value, sentimental value, conviction value, instinctive appeal value. सबसे पहले इसमें से वैल्यू का मतलब तो तुम्हें मालूम है, उसके अलावा अगर कोई ऐसी चीज़ है जैसे कन्विक्शन, इंस्टिंक्टिव, उसकी मीनिंग देख लो। क्योंकि देखो यार, तुम पढ़ाई कर रहे हो इंग्लिश मीडियम में, जब तुम्हारी इंग्लिश ही अच्छी नहीं है तो कोई मतलब नहीं होगा, चीज़ें समझ में नहीं आएंगी और रट्टा हमें मारना नहीं है। और दुर्भाग्य सबसे बड़ा ये है कि हमारी तो ना इंग्लिश बहुत अच्छी है ना ही हिंदी बहुत अच्छी है, काम चल जाता है। सो इसको इम्प्रूव करने के लिए डिक्शनरी का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी होता है। तो पहली रिक्वायरमेंट अच्छे एडवर्टीज़मेंट की ये होती है कि वो अट्रैक्ट कर सके, इस काबिल हो कि वो अट्रैक्ट कर सके अटेंशन उन सारे लोगों का जिनकी तरफ ये प्रदर्शित किया जा रहा है। अधिकतर लोग जो होते हैं वो बिज़ी होते हैं या बहुत कम अटेंशन दे पाते हैं एडवर्टीज़मेंट्स को। हम लोग भी देखिए, जब यूट्यूब भी जैसे कोई भी चीज़ अगर हम देखते हैं या एड्स आते हैं तो हम कोशिश करते हैं स्किप एड्स का आजकल ऑप्शन आता है, दो तीन सेकंड के बाद आप उस ऐड को स्किप कर सकते हो। तो हम लोग बेसिकली अधिकतर लोग यही करते हैं आज की डेट में। So unless the advertisement draws attention it will go waste. So आपको एडवर्टीज़मेंट ऐसे बनाना है कि मस्त एडवर्टीज़मेंट जो है वो ऐसा शानदार और आकर्षक होना चाहिए कि वो लोगों के दिलों तक पहुँचे। तो ये हम कैसे कर सकते हैं? कैची एंड शॉर्ट हेडलाइंस देके, जैसे Campa Cola the only one, don't say ink say Quink. So Quink brand है इंक का। Mothers who care use Dalda. ये सब एग्जाम्पल्स हैं हेडलाइंस के। Then by using pictures or drawings of the product being advertised, Lux toilet soap is for example advertised along with the photograph of a popular film star. Lux <laughs> Lux एकमात्र ऐसा साबुन है जिसका एडवर्टीज़मेंट स्टार्टिंग से लेके एंड तक टॉप मोस्ट बॉलीवुड स्टार्स ने किया है, चाहे वो एक्टर हो या एक्ट्रेसेस हो। फिर एक क्वेश्चन मार्क लगा दो, जैसे is your premium due this month.
How white a white shirt can be question mark. Interesting बनाओ, मोर ओवर कैसे भी करके इंटरेस्टिंग बनाओ यार, स्टोरी को इंटरेस्टिंग बनाओ। By quoting price where the price is comparatively low and is likely to attract the attention of the customers. जैसे buy a Televista TV for rupees twelve nine five, इतने सस्ते में टीवी कहाँ मिलेगा, लोग रुकेंगे, ज़रूर रुकेंगे। By inserting reply coupons for gifts for free, free literature, कोई भी चीज़ गिफ्ट फ्री दे दो, रुकेंगे लोग। By using artistic borders, blank space, bold types, bright letters, which bring the message into sharp focus by separating it out from the rest of the material. Use of right page, space, कैसे चीज़ों को प्रेजेंट कर रहे हो इन शॉर्ट वो। तो ये हो गई अटेंशन वैल्यू। मेमोराइजिंग वैल्यू, यादगार कुछ होना चाहिए। The design and layout of copy should be such that it has the, uh, मतलब दिमाग में लोगों के बैठ जाए, इंप्रेशन छोड़ दे लोगों के दिमाग जहन में। A picture depicting the use of product for a specific need is useful. For example, a housewife nursing a burnt person with Burnol. तो ये सारी चीज़ें ऐसा कुछ क्रिएट करो जो लोगों के जहन में छाप छोड़ जाए, समझे। वर्ल्ड कप आता है, मैं तुम्हें मेरी बात बता रहा हूँ, शायद जो मेरी उम्र के लोग होंगे जो आज की डेट में तीस पैंतीस के आसपास होंगे, वर्ल्ड कप आज भी आता है ना तो हमारे दिमाग में वो सचिन का, अ, पेप्सी का ऐड याद आ जाता है। <laughs> सो, वो कुछ ऐसा बनाया गया था। सो, आप भी थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए एड्स को देख करके। सजेस्टिव वैल्यू तीसरा है, the copy should suggest the advantages and uses of the product. जैसे अमूल क्या है, फुल फॉर्म मालूम है अमूल का? जिन्हें मालूम है अच्छी बात, जिन्हें नहीं मालूम बता देता हूँ। आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड, ये वही अमूल है जिसका बटर रोज़ आप ब्रेड में लगा के खाते हो या कोई भी चीज़, शायद चीज़ या जो भी कुछ खाते हो, डेयरी प्रोडक्ट्स। सो आनंद एक शहर है गुजरात में, वहाँ पे सपना था डॉक्टर वर्गीज़ कुरियन का। तो इन्होंने एक स्लोगन दिया था, अमूल बिल्ड्स हेल्दी बॉडीज़, यानी कि उनका खाने की चीज़ है, लोग कुछ भी खाने के पहले सोचते हैं ये मेरे को नुकसान करेगा या फ़ायदा करेगा। और जब वो बात बच्चों की हो, डेयरी प्रोडक्ट्स की हो, तो ज़रूर सोचते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने स्लोगन डाला Amul builds health bodies, healthy bodies. क्या हुआ, हुआ ना impressive. Where there is Lifebuoy there is health. Lifebuoy साबुन। Fanta orange so good one feels to be thirsty, यानी कि फैंटा जो ऑरेंज ड्रिंक था, जो कॉम्पिटिटर था मिरिंडा का, ये इतना अच्छा है कि प्यास लगाती है, फिर इसे पू पी के ही बुझती है। तो ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो सजेस्टिव वैल्यू देते हैं। तो अगला है एजुकेशनल वैल्यू। अच्छा Advertising कॉपी जो होता है ये लोगों को एजुकेट करता है। कोई भी मैसेज, यहाँ तक कि जैसे आप व्हाट्सएप का स्टेटस लगाते हैं, <laughs> एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, आपका स्टेटस जो होता है व्हाट्सएप का, फेसबुक का, वो एक्चुअली आपका स्टेटस बताता है। सो, यहाँ पे कोई भी एडवर्टीज़मेंट करिए उसकी एजुकेशनल वैल्यू होनी चाहिए जो लोगों को नॉलेज प्रोवाइड करे, ना कि फालतू की चीज़ें। सो, जैसे advertisement of Lactogen baby milk contains instructions in bottle feeding. Brooke Bond took great pain in educate people in India in the preparation and use of tea. चाय बनाना भी नहीं आता था हमें अच्छे से। ब्रुक बॉन्ड ब्रिटिश कंपनी थी जिसने एम्फेसिस किया और हमें सिखाया सारी चीज़ें। जब भी कोई चीज़ सेंटिमेंट से जुड़ी होती है, ख़ास तौर पे हिंदुस्तान में, तो उसकी वैल्यू बड़ी ज़्यादा होती है। सेंटिमेंट्स यानी समझ गए ना, इमोशंस, ह्यूमन बिहेवियर, ये सब चीज़ों से। So the copy should not consist of any, uh, anything offensive to the feeling of readers. This is a particularly important case of educated and cultured people, as they are generally more sentimental. हिंदुस्तानी लोग ज़रा सेंटिमेंटल होते हैं, इमोशनल होते हैं। So advertisements directed to such people must therefore be of high aesthetic standards. For instance, purity and freshness must be emphasized in the advertisement of food products. So Hindustan में सेंटिमेंटल वैल्यू, अ, अच्छे एडवर्टीजमेंट की निशानी है। कन्विक्शन मतलब क्या होता है? किसी को कन्विंस कर लेना। The copy should convince the reader about the claims made for the product और सर्विस। इतनी शानदार आपकी, अ, स्पीच होनी चाहिए, आपकी डिलीवरेंस होनी चाहिए, आपकी लेटर होनी चाहिए कि वो आपकी कन्विक्शन को साबित कर दे। For example, Anacin relieves pain faster than it is, uh, Microfine. Statement है, सीधा बोला, कन्विक्शन दे रहा है। Vim leaves nothing but sparkle, चमका देगा आपके बर्तनों को। ऐसा मतलब बोलते हैं कि बिल्कुल खरीद ही लो जाके। Kissan ketchup is mechanically processed, Surf washes whitest, ये सब क्या है?
Conviction value. So instinctive appeal value last है। A good advertisement should uh, appeal to the basic human instinct, which are the uh, mainspring of the human thought and action, and advertiser can induce and persuade people to take desired action if he has a deep insight into human mind. Instinctive psychologists have identified the following human instinct. ये मोस्टली उन देशों के लिए था जो इमोशनली, सेंटिमेंटली अटैच होते थे एक दूसरे से। सो इनके बारे में जानते हैं next. I hope it is now clear to you. So psychologists have identified the following human instincts in these regards: self-preservation, hoarding instinct, self-display, parental instinct, something for nothing instinct. Do not ask me again, sir, कितने points लिखने हैं. Please grow up, understand the thing, समझो. So self-preservation, every human being is anxious to protect his health, family and belongings. हर कोई अपनी स्वास्थ्य को, अपनी फैमिली को, अपनी बिलोंगिंग्स, उसके द्वारा ओन की गई सारी चीज़ों को सुरक्षित रखना चाहता है, चिंतित रहता है इस बारे में। Food and toilet products, insurance, lock, almirahs etcetera can be advertised with an appeal to this instinct. That means to protect your health, to protect your family, to protect your belongings. Use LIC, GIC, almirahs from particular brands. तो ये होता है self preservation. All of us are inclined to accumulate useful things. हम सब की आदत है कि हम उस तरफ झुकाव करते हैं जो चीज़ें उपयोग के काम में आती हैं। The instinct is useful for advertising saving schemes by banks, post offices, UTI, LIC. तो ये सब क्या है? Hoarding instinct. Self display. People like to be distinctive in their dress, hair style, to add their personality. हर कोई चाहता है मेरी, अ, जुल्फ़ें जो हैं वो कैटरीना कैफ जैसी हों, है ना, कपड़े अरमानी, गुची, वर्साचे से कम नहीं पहनूं। So this instinct is useful for advertising saving schemes by banks, post offices. Self display, people like to be distinctive in their dress, hairstyle, add to their personality, advertisements of clothing, uh, jewelry, cosmetics. तो ये सारी चीज़ें सेल्फ डिस्प्ले में आती हैं। Then come to the parental instinct. <laughs> Parent, इस एज में तुम्हें सबसे बड़े दुश्मन तुम्हारे पेरेंट लगते हैं ना, बट ऐसा नहीं है। जब बड़े हो जाओगे ना तो या तो खुद को you will kick yourself, Hindi में बोलूँ तो खुद को लात मारोगे, और या तो यू विल रिग्रेट।
So the instinct of parental love and affection for children is used by advertisers of baby foods, baby toys. Glaxo builds Bonnie Babies, Farex Babies first solid food for all round development, growth. क्या है ये? इमोशनली आपको रिझा रहे हैं उनके प्रोडक्ट्स के प्रति। लास्ट है something for nothing instinct. Everybody wants to buy maximum possible things with his limited income. So prizes, gifts, bonus, stamps, economic packs, ये सब methods हैं of appealing to this instinct. Lottery tickets are advertised in the same way. Some dry cleaners offer to dry clean their garments on payment for two. तीन गारमेंट्स धोएंगे दोगे पेमेंट में। तो ये सब जो हैं ये आइडियाज़ हैं जिन्होंने जो साइकोलॉजिस्ट ने आइडेंटिफाई किए following human instincts. Advertising media की बात करें तो newspapers, radio, television, films, direct mail, outdoor advertising, internet और ऑनलाइन Advertising, सोशल मीडिया, ये मेन Advertising मीडिया के फॉर्म्स हैं। पहला हम डिस्कस करें so newspaper are popular and widely used minimum to maximum medium of advertising. Its main advantages is to, पहला तो इसका सर्कुलेशन बहुत वाइड रेंज पे होता है अक्रॉस द कंट्री। दूसरा, due to wide coverage cost per reader जो होता है इसका लो होता है। There is continuity as the message can be repeated daily. There is flexibility as the message can be modified frequently. Regional newspapers can be used to focus on selected areas. Regional मतलब जो आपके रीजन में, जैसे अगर आप महाराष्ट्र में रहते हैं तो सिर्फ महाराष्ट्र के जिक्र करें, मुंबई में रहते हैं मुंबई का जिक्र करें। So newspaper advertising suffers from the following disadvantages. हर चीज़ के एडवांटेजेस होते हैं, so but of course disadvantages भी होते हैं। पहला, न्यूज़पेपर की उम्र सुबह से मात्र दोपहर तक होती है। So it has a very short life. अधिकतर लोग जो होते हैं वो न्यूज़पेपर की न्यूज़ में फोकस करते हैं। They are least concerned about the advertisements published in the newspaper जब वो न्यूज़ पढ़ रहे होते हैं। तीसरा, there is a limited scope for use of art and colour in newspapers. Illiterate people can not be reached through newspapers. जो पढ़े लिखे ही नहीं हैं उन तक आप अपने प्रोडक्ट को कैसे पहुंचाएंगे।
रेडियो एक बड़ा ही पॉपुलर मीडियम है Advertising का, जिसके एडवांटेजेस ये हैं कि वाइड कवरेज होता है, इलिटरेट भी जो होता है वो पढ़ेगा नहीं तो कम से कम सुन लेगा। मैसेजेस कई बार रिपीट कर सकते हैं पूरे दिन में। वॉइस टोन म्यूज़िक का इस्तेमाल किया जा सकता है इम्पैक्ट को इन्हेंस करने के लिए। लोग पढ़ें ना पढ़ें बट सुनेंगे ज़रूर। डिसएडवांटेजेस ये हैं कि इसका एडवर्टीज़मेंट जो होता है वो कॉस्टलियर होता है न्यूज़पेपर के कंपैरिजन में। शॉर्ट लाइफ होती है इसकी, वो तो न्यूज़पेपर तो फिर भी बेचारा सुबह से शाम तक चलता है, ये तो जब तक न्यूज़ चलती है, जब तक इनके मुंह में रहेगा तब तक वो एडवर्टीज़मेंट रहेगा आपका, तो शॉर्ट लाइफ है। फिर अगर मान लीजिए रेडियो में आपका एडवर्टीज़मेंट आ रहा है और लोग किसी भीड़ भाड़ की जगह में हैं तो वो तो आपका पैसा गया पानी में, डिस्टर्बेंसेस की वजह से। फिर फ्लेक्सिबिलिटी एंड सिलेक्टिविटी ऑप्शन होता है। टेलीविज़न की अगर हम बात करें तो इसके सबसे बड़े एडवांटेजेस ये हैं कि इसमें पिक्चर और साउंड दोनों का कंबाइंड इफ़ेक्ट है। दूसरा, मैसेज कई बार दिन में दोहराया जा सकता है। तीसरा, सिलेक्टिविटी होती है इन टर्म्स ऑफ टाइम। चौथा, इलिटरेट पीपल यानी कि गैर पढ़े लिखे लोगों तक भी आप पहुंच सकते हो। फ़ायदे हैं तो लाजमी नुकसान भी होंगे। सो डिसएडवांटेजेस जो हैं कि ये जो होता है न्यूज़पेपर रेडियो से भी महंगा होता है, शॉर्ट लाइफ होती है, बैक रेफरेंस पॉसिबल ही नहीं है, message has to be as per the limitations and regulations of the television. Movie देखने जाते हो, मूवी स्टार्ट होने के पहले इंटरवल में और एंड में जो एड्स आते हैं उसका जिक्र यहाँ पे किया गया है। इनके एडवांटेजेस हैं कि इफ़ेक्टिव तो होते हैं because of the combined effects of spoken words and visuals both, जो टीवी में भी होता है। दूसरा कि इसका वाइड कवरेज होता है over a large number of people across the country in a day. Advertisement can be shown in selected cinema to focus on a selected religion, uh, region. So ये यहाँ पे हो गया। इसके डिसएडवांटेजेस ये हैं कि बड़ा एक्सपेंसिव होता है। दूसरा, कंसिडरेबल वेस्टेज होता है as very few people are present when the film slide is shown. तीसरा, lack of flexibility and timeliness है। पांचवें Advertising मीडिया की बात करें so that is the direct media. इस मीडियम में मेलिंग लिस्ट पोटेंशियल बायर्स की तैयार की जाती है। लेटर्स, बुकलेट्स, लीफलेट्स, फोल्डर्स, कैटलॉग्स, ये सब जो पूरी जानकारी, डिटेल इन्फॉर्मेशन लिए रहते हैं प्रोडक्ट के बारे में, ये सब बाय पोस्ट जाते हैं बायर्स को। डायरेक्ट मेल Advertising के एडवांटेजेस ये हैं कि मोस्ट सिलेक्टिव मीडियम है, as a message is sent to selected persons only, inexpensive होता है, पर्सनल अपील देता है, थोड़ा सा लेटर डायरेक्ट आता है, सीक्रेसी मेंटेन होती है, readers can read the advertisement at their convenience, जब उनका मन चाहे तब देख सकते हैं, और इसकी लाइफ लंबी होती है। डिसएडवांटेजेस इसका ये है कि इनके लिमिटेड कवरेज होते हैं, not suitable for unbranded and non standardize products, कई सारे लोग अटेंशन नहीं देते हैं टू दीज अनसॉलिसिटेड मेल, नज़रअंदाज कर देते हैं। सो ये बड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है to prepare and update the mailing list. Illiterate people इसमें नहीं कवर हो सकते हैं क्योंकि जिन्हें पढ़ना ही नहीं आता वो आपका मेल क्या पढ़ेंगे, सीधी सी बात है। There is a very old medium which consists of posters, billboard, neon sign, pamphlets, wall writing, signboards on buses, जैसा मैंने पहले बताया था, and other pu-, public vehicles. Advantages ये हैं कि अटेंशन फटाफट हो जाता है, लॉन्ग लाइफ होती है, वाइड अपील होती है, सिलेक्टिव होते हैं ये in terms of geographical coverage and it is economical. Outdoor advertising के कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, जैसे it can not convey detailed message, it has low retention value and temporary appeal, which is considered harmful to natural landscape and potential road hazard. सातवां जो अभी रिसेंटली शुरू हुआ इंटरनेट और online advertising is becoming popular media for advertising. जैसे आप कई सारे पोर्टल्स में जैसे गूगल, याहू, रेडिफ, ये सब, अ, इनकी वेबसाइट में आप ऐड दे सकते हो, जिसे इंटरनेट Advertising कहा जाता है। Advertisements may also be given on video games which may or may not be sponsored by the company, such as advertisements are called advergames. Advertisements given on games are called advergames. Very good. Many advantages. पहला वाइडर कवरेज होता है, ग्लोबल ऑडियंस आप कवर कर सकते हो, very powerful and effective due to text, sound, pictures, animation, सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं। Then it provides unlimited opportunity for creativity.
You can target, uh, specific customer groups. Consumers can respond quickly. It can increase brand recall. Two-way communication होता है बायर्स के साथ, पॉसिबल है। Effectiveness of the ad can be judged, which is cheaper than traditional media. Advertiser is charged when people click on the ads. Unnecessary पैसा wastage नहीं है। Limited scope as most consumers still do not use it. Consumers are increasingly declining online ads at their, uh, as these are intrusive. Intrusive मतलब ज़बरदस्ती घुसना। There is overload of advertising on the internet. Consumers ignore most of these ads. In order to advertise online, a company has to hire a professional who charge fees. <laughs> अंतिम में सोशल मीडिया की बात करें, सो एडवर्टीज़मेंट सोशल मीडिया में भी हो सकता है, जैसे कि आप सब, हम सब यूज़ करते हैं Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, LinkedIn, WhatsApp. ये सारे के एडवांटेजेस भी हैं और डिसएडवांटेजेस भी हैं। सो इनके एडवांटेजेस देखें, the ad can be targeted at specific customer groups, depends upon the location, gender, relationship status, work, place, education and interests. It provides great visibility to the company. Instagram is a great tool for visual storytelling. Social media has a wide reach across the globe. Less costly than traditional media. More details can be given in the ad. Speed is, believe me, very fast. Easy to measure effectiveness of ads. So these all are the advertising media. इनके advantages and disadvantages we have discussed. The factors influencing choice of advertising media includes the nature of the product, location and size of market, type of message, coverage of media, cost of media and other factors. So nature of product की अगर हम बात करें, so consumer products of daily use require a general and wide appeal for advertising. Therefore, newspaper, radio and TV are most useful media in this regard. When it comes to location and size of market, so location and small markets can be covered through films, outdoor media and reasonable newspapers. Newspapers, radio and TV are preferable in these kinds of market, um, that are large and geographically scattered.
The type of message, छोटे छोटे एडवर्टीजमेंट भी दिए जा सकते हैं रेडियो, टीवी, फिल्म्स में, but lengthy advertisements are better given in newspapers and direct mail. ये रिकमेंडेशन है। मीडिया की कवरेज अगर हम देखें, so when the message is to cover a large number of people, newspaper, radio and TV are suitable. Magazines, direct mail, outdoor media have a limited coverage, area oriented होते हैं। कॉस्ट ऑफ मीडिया की बात करें तो रेडियो, टीवी और फिल्म्स जो होते हैं वो काफ़ी कॉस्टलियर होते हैं as compare to the direct mail, newspaper and outdoor media. बाकी के फैक्टर्स जो इंक्लूड करते हैं, so the objective of an advertisement that is to launch a new product और to remind buyers of a new of a new upcoming product और an existing product. Media used by competitors and types of buyers, for example literate or illiterate. It also influences the choice of advertising media. In real life, business firms use a combination of several media to advertise their products and services depending upon their needs. Let's come to the meaning of sales, uh, promotions. So sales promotions mean short-term incentives of non-recurring nature used to stimulate consumer purchasing and dealer effectiveness. Now please consider these two terms, uh, stimulate consumer purchasing and dealer effectiveness. The main purpose of sales promotion is to obtain spot buying. On the spot customer आए, इतना कन्विंस करो खरीदना चाहिए, by offering non-recurring non routine incentives. आज का ऑफर है सर, कल होगा नहीं होगा, एक घंटे बाद होगा नहीं होगा, दो ऑफर ऑन द स्पॉट बिक्री करवाओ। Sales promotion activities help to launch new products to take immediate sales, to clear overdue stocks, पिछले जितने स्टॉक्स हैं उनको क्लियर करने के लिए, कंपटीशन मीट करने के लिए। Sales promotion also encourages consumers to shift to another brand. Distribution of free samples, coupons, free gifts, exchange offers, price contests. These all are the examples of sales promotion techniques. The main weakness of sales promotion is that it effect, its effect lasts only till the incentive is offered. जब तक इंसेंटिव मिल रहा है तब तक इसका असर रहेगा। Sales promotion refers to all those activities other than advertising and personal selling that stimulate consumer purchasing and dealer effectiveness. ये बार-बार टर्म आएगा, याद रखो इसको, लिख लो। It includes activities like distribution of free samples, premium और बोनस ऑफर्स। कई बार न्यूज़पेपर में आप देखते हो टाइम्स ऑफ इंडिया में, अ, शैम्पू का सैशे चिपक के आ रहा है। सो, कई सारे इस तरह के distribution of free samples, premium और bonus offers, free coupons, price contest, demonstrations, incentives to dealers, sales force for achieving a specified sales target, ये सारी एक्टिविटीज़ होती हैं। The basic purpose of sales promotion is to stimulate the on the spot buying. तुरंत खरीद लो, कल का कोई भरोसा नहीं। According to AMA, sales promotion in a specific sense refers to those sales activities that supplement both personal selling and advertising, coordinate and help to make them effective, such as displays, shows, demos, and expositions, demonstrations, and other similar selling efforts not in the ordinary routine. Sales promotion के कुछ एडवांटेजेस हैं like low unit cost, sales support, faster product acceptance, effective control, best for new products. Let's see one by one what it is. The low cost, uh, unit and the low unit cost refers to the cost of sales promotion per unit is quite low when it comes to sales promotion. Sales support. Sales promotion provides a strong support to personal selling and advertising, which serves as a bridge between them. Faster product acceptance. Sales promotion makes a product acceptable to customers faster than any other technique of promotional sales. Management can have an effective check on the results achieved through sales promotion schemes, the costs incurred in and the benefits derived from these schemes can be analyzed, and this is known as the effective control. Best for new products. Sales promotion efforts are best suited for new products. Sales promotion provides access to a large market and personal contacts with customers and dealers. So best for new products. आइए बात करते हैं need and drawbacks of sales promotion. So need की बात करें अगर, so need for sales promotion activities has increased due to growing competition. एक ही प्रोडक्ट के कई सारे कंपनीज आ रहे हैं, सो कंपटीशन बढ़ रहा है, जिसकी वजह से प्रोलिफरेशन ऑफ ब्रांड्स, बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं मार्केट में।
ट्रेड प्रेशर्स हैं and the need for quick returns. So these all are the needs of sales promotions. The drawbacks are, uh, first of all incentives offered जो की जाती हैं sales promotion schemes में, ये आर्टिफिशियल होती हैं, ये असल में नहीं होती हैं। जैसे कूटॉन्स एक अप्रैल ब्रांड था जिसने 99% ऑफ डिक्लेयर किया था, 50 प्लस 49, बहुत लंबा साइंस है, समझने की कोशिश करिए कूटॉन्स। तो इनकी जो, अ, स्कीम्स होती हैं आर्टिफिशियल और अनरियल होती हैं। Manufacturer here is likely to recover the cost of these incentives by raising the products prices. Sales promotion schemes are offered only during particular seasons. Therefore, they produce short-term results. As soon as the incentives are withdrawn, demand गिर जाती है। There is a feel that sales promotion schemes are mainly intended to sell substandard. ये एक मतलब धारणा है कि सेल का चीज़ है तो हल्का होगा, हल्का इन द सेंस सब स्टैंडर्ड होगा, बट ऐसा हर जगह हर मौक़ों में होता नहीं है। इन सारे क्रिटिसिज्म के बावजूद भी sales promotion जो है, sales promotion स्कीम जो है, it helps to stimulate demand and increase sales during the slack season as well. Main methods of sales propo-, uh, promotions are given below. The number one is the samples, trading stamps, coupons, premium or bonus offer, price of offers, price contests, demonstrations at fairs and exhibition, and exchange offers. ये सारे जो हैं ये मेथड्स हैं sales promotion के। पहला होता है सैंपल। कई बार आप देखते हो आपके घर न्यूज़पेपर आया, उसमें साथ ही चिपका हुआ शैम्पू है, साबुन की छोटी सी, अ, अ, एग्जाम्पल सैंपल है वो है। Trading stamps are issued to customers through the retailers in proportion to the amount of per, uh, purchase. For example, ramen bonus stamps are issued at 2.5% of the value of goods sold. एक, एक किलो यानी कि आप ख़रीदेंगे तो उसमें से उसका 2.5% जो है वो आपको मिलेगा। सो ये भी एक तरह का sales promotion है। कूपन्स, रीडर्स डाइजेस्ट मैगज़ीन एक आती है, आई डोंट नो आप कितना पढ़ते हो। इसके अलावा सोडेक्सो एक एग्जांपल है जो कूपन्स प्रोवाइड करते हैं लोगों को। तो ये, अ, कूपन्स जो होते हैं ये अलग-अलग रेस्टोरेंट्स में, अलग-अलग स्टोर्स में अवेलेबल होते हैं।
जिनको आप अवेल कर सकते हो। सो ये भी एक तरह का sales promotion है। प्रीमियम बोनस ऑफ़र देती है company with pack premium, reusable container और free in the mail premium. With pack premium free product होता है which is given along with the product purchase for the customer. जैसे आपने मान लीजिए कि एक बड़ा पैकेट सर्फ डिटर्जेंट ख़रीदा, उसके साथ आपको एक बाल्टी फ्री मिलेगी। अब बाल्टी जो है उसमें सर्फ एक्सेल का लोगो लगा हुआ है। आपके घर अगर कोई आता है, देखता है, आपके ही जहन में आप बार बार देखोगे उस बाल्टी को, सर्फ एक्सेल का लोगो रहता है उसमें। Sales promotion है। रीयूजेबल कंटेनर देते हैं। जैसे आजकल आप बॉर्नवीटा, माइलो या कोई ऐसी एनर्जी ड्रिंक खरीदो, आपके साथ में शेकर देते हैं। शेकर किस लिए? रिश्तेदार हो आप, उनके काय को देंगे शेकर भाई? प्रोडक्ट एडवर्टाइज करते हैं, sales promotion करते हैं। They are not here to make relationship with us. Free in the mail premium. A dry cleaner may offer pay for two shirts and get three shirts dry cleaned. It's a clear cut example. Price of offers, it means offering the product uh, at below the normal price. जैसे बिजनेस फर्म्स हो सकता है कि 20% डिस्काउंट दे दें on the sale of refrigerators, coolers, fans off season में। ठंडी के नवंबर दिसंबर में नॉर्थ इंडिया में जहाँ ठंड ज़बरदस्त पड़ती है, कोई नहीं ख़रीदता है एसी कूल, उस समय पे हो सकता है ये आपको प्राइस ऑफ ऑफर्स दे दें। प्राइस कॉन्टेस्ट होता है, कॉन्टेस्ट में be held for customer, salesman and dealers. Customers are required to write a slogan, complete a sentence about the utility of the product, which, uh, provides a new idea for advertising to the product. Contests for salesmen and dealers are, dealers are also held to encourage them to increase the sale of the product. Attractive prices given to best entries. Finally panel of judge बैठता है और वो सिलेक्ट करता है कि इनमें से बेस्ट एंट्रीज कौन सी है। डेमोन्स्ट्रेशन जो है वो डेमो का शॉर्ट फॉर्म होता है, जो आजकल तो एजुकेशन में भी लोग बोलते हैं भैया डेमो दिखाओ टीचर का तब एडमिशन लेंगे। टीचर्स की इतनी गंदी वैल्यू है कि उन्हें डेमो दिखाना पड़ता है। अब आजकल वैसे पेरेंट्स की भी फॉल्ट पूरी नहीं है, क्योंकि हर इंसान जो भी टाइम पास कर रहा है, जो भी है, वो टीचर बनना चाहता है। सो ये बड़ा ही मोस्ट अप्रोचेबल बिजनेस हो गया है।
<laughs> मुझे तो हंसी आती कहीं वो वक्त ना आ जाए कि लोग प्लेन में बैठने से पहले पूछें कि भैया डेमो में ज़रा एक राउंड उड़ा के बता दो, तुम उड़ा पाते हो या नहीं पायलट को। <laughs> ये भी समय आने वाला है जल्दी ही। सो डेमोन्स्ट्रेशन होता है फेयर्स, एग्जीबिशंस या मॉल्स के बाहर ही आप जैसे ही निकलते हो आपको चॉकलेट टेस्ट कराने के लिए कोई लेडी या कोई, अ, सेल्स एग्जीक्यूटिव आ जाता है। तो इस तरह के डेमोज भी होते हैं। देन एक्सचेंज ऑफर्स होता है, पुराना प्रोडक्ट लाओ नया प्रोडक्ट लेके जाओ। So these all are the thing I think you are very well aware about. बाकी जो चीज़ें हैं वो आपके टेक्स्ट बुक में लिखी हुई हैं, जो समझ में ना आए कमेंट सेक्शन में ज़रूर पोस्ट करें। और इजी है यार, कोई इतना बहुत ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट नहीं है ना। Now let's see the distinction between advertising and sales promotion. So advertising versus sales promotion can be broadly classified under the, uh, main headings nature, purpose, regularity, orientation and focus. So let's see, nature. Advertising has a long-term perspective, whereas sales promotion has a short-term perspective to boost immediate sales. Purpose, uh, of advertising is to build image of the advertiser and his product. On the other hand, the main purpose of sales promotion is to increase the immediate sales. अभी के समय पे sales increase करो। Advertising is recurring and routine technique, whereas sales promotion is non-recurring and, uh, not in ordinary routine. Orientation देखें तो advertising हमेशा कंज्यूमर ओरिएंटेड होती है और सेल्स हमेशा प्रोडक्ट ओरिएंटेड। लास्ट में हम बात करें फोकस की, so advertising moves the buyer towards the product while sales promotion moves the product towards the buyer. ये मेजर डिस्टिंक्शन है, अगर आपको समझ में आ गया है तो अपने वर्ड्स में यूज़ कर सकते हो, लिख सकते हो। अदरवाइज़ अगर ये सोच रहे हो यार इतने पॉइंट्स हैं कैसे लर्न होंगे, तो जब तक समझोगे नहीं you won't be able to understand, and if you won't understand you won't be able to write और प्रेजेंट। तो समझने की कोशिश करो, सिंपल है। So come on, let's see the comparison between the sales promotion and advertising. So if we see the meaning of sales promotion is the marketing activities which stimulate consumer buying and dealer effectiveness we have dealt in before. Advertising is any paid form of impersonal presentation and promotion of a product, service or an idea by identified sponsor. अब आप देख रहे हैं चीज़ें जो हैं पूछी तो जा रही हैं, हेडिंग्स डिफरेंट हैं, बट चीज़ें वही रिपीट हो रही हैं। Let's see the time horizon.
Sales promotion is always for the short term perspective. Advertising is for the long term perspective. We have dealt this even before. Aim is to increase immediate sales or dispose of old stock. Advertising aims to build image of producer and his product. Media, sales promotion में होते हैं free samples, coupons, contest, premium offers, displays, exhibitions. Advertising में होते हैं newspaper, magazines, TV, radio, posters, films and other media. आप देख लो एक तरह से रिवीजन हो रहा है आपका। नेचर, sales promotion का limited period, non recurring, advertising regular and recurring. Emphasis, supplement to advertising and personal selling, pushes product towards buyers. Here in advertising, informs, persuades and reminds buyers, attracts customers towards the product. Scope, sales promotion में इंडिविजुअल कम्युनिकेशन होता है, advertising में मास कम्युनिकेशन होता है। Brand, it means any identification mark such as trade name, mark, symbol, picture, design, color, etc. used to identify the product of a seller and to differentiate it from the products of competitors. ये है ब्रांड की डेफिनेशन, यानी कि किसी भी तरह का आइडेंटिफिकेशन मार्क जिसे आप आइडेंटिफाई कर सकें, वो कुछ भी हो सकता है, चाहे trade name, symbol, logo, design, जिससे आप किसी भी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को उसके अन्य कॉम्पिटिटर से डिफ्रेंशिएट कर सकें, अलग कर सकें। A registered brand is known as trademark. जैसे कि अगर हम कुछ एक, जैसे आप ये एस का लोगो देख रहे हैं राइट हैंड साइड में आपके ऊपर जो है अभिलाष कोच एंड एजुकेशनिस्ट का टी एम लिखा हुआ है अभिलाष के ऊपर सर्कल में। सो टी एम का मतलब होता है ट्रेडमार्क। ये एक रजिस्टर्ड ब्रांड हो गया है जिसको कोई कॉपी नहीं कर सकता है। अब देखते हैं बड़े ही इंटरेस्टिंग ब्रांड इंडिया में हैं। आपको मालूम है इस ब्रांड की कई सारी चीज़ें अवेलेबल हैं मार्केट में, बट इन ब्रांड्स ने अपनी इतनी पकड़ बनाई कि लोगों को लगता है कि ये है तो इसी कंपनी का होगा। जैसे घी, वनस्पति घी की बात करें तो डालडा, डालडा जब भी हम सुनते हैं तो हमें लगता है कि वनस्पति घी है। ये एक्चुअली हम लोग की जनरेशन, मतलब <clears throat> आपकी तो काफ़ी एडवांस्ड है, हमारी जो जनरेशन थी वो डालडा मतलब वनस्पति घी।
अब डालडा कंपनी का नाम है। टूथपेस्ट हमारे लिए सिर्फ कोलगेट हुआ करता था। आज की डेट में इतने सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं, but for us Colgate means toothpaste, for us Lux means साबुन, for us Titan means watch. We didn't knew about Rolex, we didn't knew about Rado. ये सब ब्रांड्स नहीं है हमारे लिए, ब्रांड कुछ और ही था। अगर हम बिस्लेरी मांगते हैं, इसका मतलब हम आज भी मिनरल वाटर मानते हैं, वो कोई भी ब्रांड का हो, but Bisleri is actually not mineral water. Bisleri is the brand that use to sell mineral water. So ये होता है power of brand. Branding is a process of assigning a distinctive name to the product by which it is to be known and remembered. So ये वो प्रोसेस है जिससे एक डिस्टिंक्टिव नाम दिया जाता है किसी भी प्रोडक्ट को, जिससे वो आने वाले समय में जाना जाए या पहचाना जाए। It is a process by which a product is branded. It is a general term covering various activities such as giving a brand name to a product, designing a brand mark, popularizing it. एक ब्रांड नेम में वर्ड्स हो सकते हैं, नंबर्स हो सकते हैं, लेटर्स हो सकते हैं जिन्हें आप प्रोनाउंस कर सकते हैं, नहीं तो सिंबल्स हो सकते हैं, डिज़ाइंस हो सकते हैं, मार्क्स हो सकते हैं जो कि देखे जा सकते हैं, बट उनका इस्तेमाल प्रोनाउंसिएशन के लिए नहीं किया जा सकता है। जैसे आप इजीली अभी आज की डेट की है Aston Martin, Rolls Royce, B M W, Audi, Rolex, इन सब के ब्रांड आपके जहन में घूमते होंगे और आपको अच्छी तरह से मालूम है कि इनके ब्रांड सिंबल्स क्या हैं। सो यही होती है पावर ऑफ branding. जैसा कि आप देख सकते हैं ये अपना लोगो है, अभिलाष कोच एंड एजुकेशनिस्ट एस्ट का लोगो है। अभिलाष के ऊपर राइट हैंड साइड में आपको टॉप में सर्कल में दिख रहा है कि यहाँ पे है TM trademark. So ace Abhilash जो कि अब यूज़ किया जाता है एज अ studykiabhilasha लोगो। सो ये है एक्चुअली ट्रेडमार्क। ये मैंने इसलिए लगाया ताकि आप समझ सकें चीज़ों को कि क्या है। टीएम सर्कल में देख ले, टीएम एक्चुअली होता क्या है। TM is the trademark and types of brand. So trademark is basically a legal legal term which refers to the brand which is registered under the Trade and Mercantile Marks Act 1958. इसके अंतर्गत आपको आपके लोगों का रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। So it acts as a legal protection एंड आप जिन भी चीज़ों के ऊपर उस चीज़ का, उस लोगो का इस्तेमाल करते हो, that will become the sole and exclusive property of the owner. Repeated use causes a brand name to become a generic term synonymous with allied products. कभी-कभी ब्रांड इतने ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाते हैं कि उस ब्रांड से वो प्रोडक्ट जाना जाता है, जैसे बिस्लेरी मिनरल वाटर। हिंदुस्तान में तो इसका बड़ा वर्चस्व है। टाइप्स ऑफ ब्रांड्स में अगर हम बात करें तो सिंबल एंड मार्क्स आपको अच्छी तरह बखूबी लोगो जहन में आ रहा होगा। मर्सिडीज़ तीन लाइंस होती हैं, तीनों सेंटर से कनेक्टेड होते हैं, सर्कल से सर्कम नेविगेटेड होते हैं। बी एम डब्ल्यू याद आ रहा है, circle cross blue and white. R R is Rolls Royce, double R होते हैं। या तो उसको एक विशेष नाम दें, जैसे Pear soap, Lux soap, Vivo phone, Oppo phone, ये सब एक अलग ही तरह का नाम मिला है इन्हें। Name of the producer, service provider, family brands, ये फैमिली ब्रांड्स हैं, जैसे गोदरेज, गोदरेज फ्रिज हो गया, टाटा, कई सारे बिजनेसेस में इन्वॉल्व हैं। आपका फैमिली ब्रांड या आपका खुद का नाम भी हो सकता है, जैसे अभिलाष कोचिंग क्लासेस चला रहे हैं, डॉक्टर बत्रास मेडिकल प्रोफेशनल हैं, होम्योपैथिक के, तो आपका नाम भी आपका ब्रांड हो सकता है। अब हर चीज़, अब चीज़ों के बारे में इतना सुन लिया, सो एडवांटेजेस देखते हैं branding के क्या होते हैं। So branding helps consumers to identify and recognise the brand, which is therefore simplifies for the customer to purchase and sales and reduce the time and effort involved therein, right? आप फटाफट मॉल जाते हो, आप क्या देखते हो, मेरे ब्रांड, मेरी, मेरे को जो सूट होता है वो ब्रांड कहाँ पे है, वहाँ जाते हो, अपनी चीज़ें लेते हो, साइज सेलेक्ट करते हो, निकल लेते हो। Second, differentiating product from competitors, उस चीज़ के ऊपर वो लोगो लगा रहता है, वो सिंबल लगा रहता है, जिससे आप आसानी से, जैसे आप मॉल जाते हो, कपड़े तो बेशुमार रखे रहते हैं, almost same quality same colour की शर्ट रखी रहती है आजू बाजू, बट आप प्रेफर कौन सा करते हो, जो ब्रांड आपको प्रेफर्ड है। Then basis of advertising, gradually the brand becomes its own advertisement, वो ब्रांड ही अपना एडवर्टीजमेंट होता है। जैसे आप देखते होगे रोल्स रॉयस कभी अपना एडवर्टीजमेंट नहीं करते हैं, क्योंकि वो ऑलरेडी एक ब्रांड बन चुके हैं। Then branding helps to minimize selling cost by reducing dependence on middleman. अगर आपको एक ब्रांड मिल जाता है सो मिडलमैन के बीच की जितनी भी राशियाँ होती हैं, जितनी भी अमाउंट होते हैं, वो सब हटते जाते हैं, जिसकी वजह से आप ईज़िली चीज़ें अपनी बेच सकते हो।
Then branding ensures uniform standards of quality and design to customers. Prices of branded and standardized products are fixed by the manufacturer. वहाँ पे कोई भी बार्गेनिंग की जगह नहीं होती है। You can not bargain on the price of a Rolls Royce और if you are going to buy a Rolex watch, या <laughs> आप नहीं कर पाओगे बार्गेनिंग हर जगह पे। सो ये branding का पावर है, ये branding का वैल्यू है। और करने पे आओगे तो they will just show you the, uh, exit out of their office. इसके अलावा branding tends to widen the market as need for infe-, uh, inspection and sample is eliminated. Goods can be sold by description and they fetch better prices because of the branding of the particular brand or product. Then comes the branded products are invariably packed. उसकी पैकेजिंग ऐसे होती है which prevents adulteration. आप पैकेजिंग से समझ जाओगे अंदर का जो प्रोडक्ट है वो एडल्ट्रेटेड है या नहीं। एडल्ट्रेटेड यानी कि मिक्स किया हुआ, मिलावटी। So it helps to preserve the quality of the product. Registered b-, brand becomes the exclusive property of its owner and protects him from imitations. Imitation का मतलब होता है कॉपी करना। So to be sound enough to provide these benefits, the brand name should be selected with utmost care. Following are the essentials of a good brand. It has to be very brief and simple. It's easy to pronounce, spell or remember. Attractive and appealing to the eyes. Suggestive of the utility of the product. Distinctive and difficult to imitate. Remain constant to gain popularity. It must be capable of registration and legal protection. So these all are the essentials of a good brand. When it comes to business studies or commercialapplications or any such, uh, subject, case studies must, uh, let's see about HLL. आज की डेट में Hindustan Unilever Limited, merge brands Knorr and Annapurna, दोनों ही शब्द आपने बहुत ही कॉमनली सुने होंगे। नॉर इस्तेमाल होता था मेनली सूप्स के साथ, नूडल्स भी आए इसके, एंड अन्नपूर्णा आटा। Knorr and Annapurna, they were the key food brands of HUL, which got merged in the year 2003.
The entire range of products marketed separately under Knorr and Annapurna brand is now marketed under the Knorr Annapurna umbrella. In addition, the company has also brought its bread brand Modern under the Kisan umbrella. Modern will now be marketed as Kisan Atta Bread. अब ये सब ब्रांड का खेल है, चीज़ वही माल बेच रही कंपनी ऑल टुगेदर, नाम चेंज हो रहा है बट फ़र्क पड़ रहा है। देखो कैसे, Modern will now be marketed as Kisan Atta Bread. Confirming this, an HLL spokesperson said that the merger will benefit both the brands. Okay, let's see. Knorr is Unilever's fastest growing food brands worldwide. Sources said HLL may phase out the Annapurna brand over a period of time. ठीक है, thereby positioning Knorr as a single food brand. ये समय आ गया कि अन्नपूर्णा को हटा ही देना है, नॉर ही चलेगा। A couple of years ago, Annapurna was slated to be the flagship brand for its staple fruit food product, but seems to have found little favor with customers. थोड़ा सा लोग भी अन्नपूर्णा से खफाते हैं, देखते हैं। Company watchers saw this move as a part of the Unilever strategy of integrating global brands. As a staple brand, Annapurna was a slow mover. नाम ही अब हिंदी नाम है, हालांकि देवी का नाम है, बट स्लो मूवर था। देखते हैं अब कैसे ये आगे क्या होता है। Let's see. Knorr has a better brand equity in the culinary products market, especially in the soups category, as I told you, soups and noodles. The Kisan brand was earlier used to identify Annapurna as the liver product, but was later taken off after the management felt that the Annapurna had acquired a brand identity of its own. In November 2001, the company spun off Kisan and Annapurna because both brands acquired a prime brand identity of its own. So I hope after going through this study, this case study and the previous facts about advertising and branding, somewhat it's now clear to you. Brand promotion means informing, reminding and persuading present and potential customers to purchase a particular brand. It is primarily the responsibility Of the concerned manufacturer, those wholesalers and retailers may also undertake brand promotion. Brand promotion uh, मतलब एक तो होता है मैन्युफैक्चरर के लेवल पे जो काफ़ी लार्ज स्केल होता है, नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल कभी-कभी होता है, और दूसरा होता है इनका wholesaler and manufacturer, then wholesaler, retailer, इनके लेवल पे भी ये आकर के brand promotion किया जा सकता है। The main purpose of brand promotion is to build a market for the product and to meet competition. Through regular advertisements of a brand, a business concern tries to develop a positive image of the product and brand loyalty. Brand loyalty means that some consumers continue to prefer a brand due to faith in its superiority. आपके घर पे ही आप देखो, अ, किसी का अगर एक पर्टिकुलर साबुन है, शैम्पू है, या इवन खाना बनाने का तेल जो है वो एक ही ब्रांड से आता होगा। यही होती है brand loyalty. The power and value which a brand adds to the product is known as brand loyalty और ब्रांड इक्विटी। यही होता है एक ब्रांड के प्रति आपका निष्ठा। आते हैं मेथड्स ऑफ brand प्रमोशंस पे। So advertisements, quality control and publicity, ये तीन मेथड्स हैं brand promotion में। Advertisement in newspaper, radio, TV, other media are regularly given to make a repeated advertisements that Lux soap, Colgate toothpaste, Titan watch, Honda car, इसी वजह से पॉपुलर हुए मार्केट में। Quality control, brands become popular and continue to enjoy the confidence of buyers only when the quality of the brand is maintained. Quality कम कर दिया तो लोग ज़्यादा दिन नहीं टिकने देंगे मार्केट में। तीसरा है publicity. Publicity means any commercially significant news which has no sponsor, is non-personal and is not paid for the, uh, by the individual or organization involved in it. Mass media such as newspaper, radio, television. आजकल देखो मूवीज़ आती हैं, कोई भी मूवीज़ आ रही हैं, एक्टर एक्ट्रेस कोई भी हो, उससे रिलेटेड एक कंट्रोवर्सी हो जाती है। वो कंट्रोवर्सी क्या होता है, क्या होता है वो कंट्रोवर्सी? कुछ भी, कुछ भी एक्स वाई जेड क्यों क्रिएट की जाती है? ताकि आपका brand promotion एडवर्टीजमेंट फोकट में हो जाए, publicity मिल जाए। भाई लोगों को तो जानना है ना कि किसकी पिक्चर आ रही है।
जैसे अभी देखो, सिंपल सी चीज़ है, नवाजुद्दीन सिद्दीकी आजकल सुर्खियों में है, इरफान पठान साहब की डेथ हो गई थी, ऋषि कपूर जी भी गुज़र गए थे। सो इन सारे चीज़ों में आपने एक चीज़ देखा, आप चाहे नेटफ्लिक्स खोलिए, चाहे ज़ी फाइव खोलिए, या जो भी आप ऑनलाइन पोर्टल खोलिए, आपको इनसे रिलेटेड चीज़ें ज़रूर मिलेंगी। आज की डेट में तो नवाजुद्दीन सिद्दीकी साहब की मिल रही हैं। सो ये क्या है, publicity है। तो ये भी एक तरह का brand promotion है, sales promotion है। News releases, feature articles, letters to the editor, press conference, audio visual materials, ये सब टेक्निक्स हैं publicity की। Publicity एक इनएक्सपेंसिव, टाइमली और क्रेडिबल मेथड है प्रमोशन का, but organisation has no control over publicity. जिस हद तक गुड publicity का सवाल है, इमेज इन्हेंस कर सकती है, उसी तरह publicity अगर बैड हो गई so it may spoil the image of an organization. So this was all about the advertisement and brand promotion by Abhilash. If you like the video, do share, subscribe, and most of you have not pressed the bell icon to get the latest notifications, so press करो, share करो और जितना हो सके लाइक करो। studykiabhilasha आपके लिए ज़रूर लेते आएंगे लेक्चर्स। ये लेक्चर्स की, ये लेक्चर जो है ये एक्चुअली ऑन डिमांड लेक्चर है। ये एक स्टूडेंट ने हमें डिमांड करके बताया था फेसबुक कमेंट में, इसलिए ये लेक्चर अपडेट हुआ। आप भी अगर चाहते हैं कि आपके पसंद का लेक्चर हम अपडेट करें तो बेशक आप कमेंट कर सकते हैं और हमें बता सकते हैं। वक्त देने के लिए धन्यवाद। I hope आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई होंगी और अब विदा लेना चाहूँगा। मैं अभिलाष जल्दी मिलूँगा आपको फिर से एक नए लेक्चर के साथ। शुक्रिया। उम्मीद करता हूँ आगे आने वाला दिन आपका शुभ हो।